अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, ये टॉपिक जो आज हम शुरू करने लगे हैं इसका ताल्लुक अकाउंट से है। अकाउंट्स इसका मतलब है खाते, और खाते में हम लोग क्या लिखा करते थे, इसमें हम सारा हिसाब किताब जो हम अपने बिज़नेस के साथ मुंसलिक करते हैं वो सारा हम इन खातों में लिखा करते थे। और जब भी हम अकाउंट्स या खातों की बात करते हैं तो हमारे जहन में बड़ी बड़ी खाते वाली किताबें और मुंशी आते हैं, और ये सही भी है क्योंकि अकाउंट्स मेंटेन करना एक स्पेशलाइज्ड काम है और मुंशी इन कामों के लिए स्पेशलाइज्ड हुआ करते थे। इन खातों को मेंटेन करना या अकाउंट्स को मेंटेन करना क्यों ज़रूरी है? इसलिए ज़रूरी है ताकि हर बंदा ये जान सके, जो भी बिज़नेस कर रहा हो, जो छोटा दुकानदार हो या बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट हो, उसे ये पता होना चाहिए कि उसके पास इस पूरे बिज़नेस से कितनी आमदन हो रही है और कितना ख़र्चा हो रहा है, और ख़र्चे भी किस किस मद में हो रहे हैं और आमदन भी किस किस मद से हो रही है, और उसकी कौन सी प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा मकबूल है और बहुत अच्छा मुनाफा कमा रही है। ये सब जानने के लिए हमें ये खाते मेंटेन करना पड़ते हैं। इन खातों को मेंटेन करने का पुराना तरीक़ा तो किताबों में लिखना था, लेकिन अब ये सहूलत हमें मुयस्सर आ गई है कि हम ये सारा काम कंप्यूटरों से लेते हैं। और इस वक्त दुनिया के तमाम अकाउंटिंग सिस्टम्स पुराने तरीक़ेकार को नए तरीक़ेकार में इस तरह से बतदरीज बदल रहे हैं कि हमारे सारे खाते ऑटोमेटेड होते चले जा रहे हैं। छोटा दुकानदार हो वो भी एक अपने खाते मेंटेन करता है और बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट भी यही खाते मेंटेन करते हैं। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि आपको रोज़ाना का अपनी जितनी भी चीज़ें आपने बेची और जितनी भी चीज़ें आपने ख़रीदी, इन सब का तयन करना पड़ता है और इसी से आपका कारोबार चलता है। अच्छा, ये काम सिर्फ़ और सिर्फ इंडस्ट्रियल या ख़रीदो फ़रोख्त के लिए या इस तरह की कंपनियों के लिए नहीं है जो कि सिर्फ़ और सिर्फ इकनॉमिक्स में या पैसे कमाने की दौड़ में है। ये तमाम चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस हो या कोई भी कंपनी हो, उन सबको अकाउंट्स मेंटेन करना ज़रूरी है। अच्छा, इसकी रीज़न क्या है? ताकि लोगों को बता सकें कि जितने पैसे, जितनी आमदन हमारी हुई है वो हमने सही तौर पे ख़र्च की भी है या नहीं। तमाम कंपनियां इन अकाउंट्स को मेंटेन करती है और अब ये अकाउंट्स लोगों से ऑडिट करा के उन लोगों को शराकतदारों को या शेयर होल्डर्स को दिखाए जाते हैं ताकि उन्हें पता चल सके कि कंपनी इकनॉमिकली और फाइनेंशियली किस डायरेक्शन में जा रही है। जब से कंप्यूटर की आमद हुई है, ये सिलसिला और आसान हो गया है। दुनिया में इस वक्त बहुत सारे बड़े बड़े नाम अकाउंटिंग सिस्टम्स बना रहे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले सिस्टम्स वो हैं जो स्मॉल या मीडियम एंटरप्राइजेस को फोकस करते हैं। स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस में कौन सी कंपनियां आती हैं? इसमें वो तमाम दुकानदार, छोटी एंटरप्राइजेस और इस तरह की छोटी कंपनियां आती हैं जो डे टू डे अपना अकाउंट मेंटेन और देखना चाहती हैं। ये कस्टमर के साथ भी काम कर रहे होते हैं और इनके सप्लायर और वेंडर के भी रिकॉर्ड रखना चाहते हैं। इस तरह के कॉम्प्रिहेंसिव अकाउंटिंग सिस्टम बहुत सारे दुनिया में राइज हैं, लेकिन जो सबसे मशहूर आजकल और सबसे आसान इस्तेमाल के लिए चल रहा है, उसमें सबसे ऊपर जो नाम आता है वो आता है Quick Books का। इंटुइट का बना हुआ ये Quick Books सिस्टम इस वक्त पूरी दुनिया में राइज है, Pakistan में भी इसके बहुत ज़्यादा यूज़र हैं। और इस वक्त सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ये बहुत सस्ता और कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम है जो तमाम लोगों की ज़रूरियात पूरी कर देता है। और हम लोग भी इस अपने टॉपिक पे, जो हम हमारा मेन टॉपिक है वो है Quick Books, देखें, समझें और उसे इस्तेमाल करना सीखें। तमाम सिस्टम्स जो कि कंप्यूटर में मौजूद हों मौजूद हैं वो उसी तरह चलते हैं जिस तरह कंप्यूटर पे और कोई सिस्टम चलता हो। तो आइए हम देखते हैं कि Quick Books इस्तेमाल करते हुए हमें क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ेंगी और इसे समझने के लिए हमें अकाउंट्स की क्या-क्या चीज़ें सीखनी पड़ेंगी। Quick Books एक आसान सॉफ्टवेयर है, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा बहुत अकाउंटिंग का या हिसाब किताब का कुछ ना कुछ आपको इसकी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़, Quick Books या तो आपके कंप्यूटर पर मौजूद हो या आपने इसको एक महीने के लिए इसकी फ्री डेमो वर्जन ले लिया हो। जब भी आप Quick Books इस्तेमाल करेंगे तो आपके डेस्कटॉप के ऊपर Quick Books का लोगो नज़र आएगा। हम जो Quick Books इस्तेमाल करने लगे हैं वो कहलाता है Quick Books प्रो 2016, और मैं सिर्फ आपको इसका एक पहला स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा कि जब आप इंस्टॉल करके इसे चलाएंगे तो आपको क्या चीज़ नज़र आएगी। नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि इसको हम किस तरह से लॉन्च और इस्तेमाल करते हैं।